चलिए तो आगे बढ़ते हैं। हमने मॉडल पेपर तीन से एक से लगाकर ग्यारह तक प्रश्न है वो सॉल्व कर दिए, यानी खंड अ के सभी प्रश्न है वो सॉल्व हो गए हैं और वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो उसको प्लेलिस्ट में जाके देख लेना, ठीक है। आज हम करेंगे मॉडल पेपर तीन का खंड ब। तो शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न आपको दे रखा है कि बारहवां प्रश्न है ये, और बारहवां प्रश्न क्या है कि सूत्र ऊर्ध्व तिर्यक द्वारा गुणा कीजिए। ऊर्ध्व तिर्यक द्वारा गुणा करना है, बासठ का गुणा करना है एक सौ तैयलीस से, ठीक है। तो जब ऊर्ध्व तिर्यक वाला मेथड आए तो उसके अंदर आपको ये ध्यान रखना है कि दोनों और डिजिट है वो समान होने चाहिए, यानी यहाँ पे जो संख्या का गुणा करना है आपस में दो संख्याओं का, तो दोनों में डिजिट है वो समान होनी चाहिए। कैसे कि यहाँ पे देखिए सिक्स और टू दो डिजिट है वो, यहाँ पे कितने हैं वन फोर और थ्री, थ्री डिजिट है, तो दोनों साइड में तीन तीन करने जरूरी है, तभी ये विधि हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या करता हूं मैं कि देखिए यहाँ जीरो सिक्स और टू, यहाँ पे जो बासठ था उससे आगे मैंने एक जीरो लगा दिया और जिससे मेरे पास तीन डिजिट हो गए यहाँ पे, और यहाँ तीन डिजिट है वन फोर और थ्री, ठीक है। और इसका करना है गुणा। अब गुणा करने के लिए हम ऐसे लिखते हैं और साधारण तरीके से ऐसे ही गुणा करते हैं, तो ऐसे एक बार लिख दो। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ डिजिट गिनने हैं, टोटल डिजिट कितने हैं देखिए one two three four five और सिक्स, तो सिक्स से एक कम करो कितने हो गए फाइव, तो फाइव खंड बनाने हैं, यानी पांच खंड बनाने हैं। तो यहाँ पे मैं खंड बना लेता हूं, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ और ये फिफ्थ, ठीक है। पांच खंड हो गए। अब पांचों खंड में किस ढंग से संख्या लिखनी है वो थोड़ा ध्यान देना। यहाँ पे सबसे पहले इस साइड से यानी बाएं पक्ष से जीरो और एक, ऊपर वाली संख्या और नीचे वाली संख्या, इसको कंटिन्यू लिखना है जीरो और वन, ठीक है। उसके बाद में देखो सेकंड खंड, तो सेकंड खंड के अंदर कैसे संख्या लिखना है, डबल दो दो डिजिट लिखना है, यानी जीरो और सिक्स, जीरो और सिक्स, और नीचे वाले दोनों डिजिट वन और फोर, वन और फोर, ठीक है। अब थर्ड खंड के अंदर पूरा का पूरा सवाल आ जाएगा, यानी जितने अंक है छह के छह, छह के छह लिखना है। देखो जीरो फिर सिक्स और टू, थोड़े दूर दूर लिखना है जिसे आपको आसानी से उत्तर है वो मिल जाए। वन फोर और फ्री थ्री, यानी कि पूरा का पूरा सवाल लिख दिए, ऊपर वाले तीनों डिजिट और नीचे वाले तीनों डिजिट लिख लिए। फोर्थ के अंदर वापस वो का वो जो दूसरे के अंदर लिखा था उसी प्रकार से लिखना है, यानी कि सिक्स और टू इधर से दाएं पक्ष से दो दो डिजिट लिखना है, यानी सिक्स और टू और नीचे आ जाएगा फोर और थ्री। और फिफ्थ के अंदर जो प्रथम खंड के अंदर कैसे लिखा था जीरो और एक बाएं पक्ष से, उसी प्रकार दाएं पक्ष से टू और थ्री आ जाएगा, टू टू और थ्री, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इनका करना है गुणा। तो गुणा करने के लिए आपको लाइन खींच लो इन सभी खंडों के नीचे, ताकि इन खंडों का जो गुणा होगा वो इन लाइन के बीच में लिखेंगे। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे देखिए दो का गुणा तीन से करना है। सबसे पहले ऊपर और नीचे वाली जो संख्या है उनका गुणा कर दो आपस में। तो तीन का टेबल दो बार बोलेंगे तो तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, कितना आ गया सिक्स। अब यहाँ पे कैसे गुणा करना, देखिए छह और चार है या दो और तीन है, तो क्रॉस में गुणा करना है, यानी छह का गुणा तीन से और चार का गुणा दो से। तो छह का गुणा तीन से कर दो तो, तो छह तिया अठारह, फिर प्लस चार का गुणा दो से कर दो, कितने आ गए चार दूनी आठ, ठीक है। अब यहाँ पे कैसे करना है, क्रॉस में गुणा। सबसे पहले देखो जीरो का गुणा इस तीन से होगा, दोनों किनारे किनारे वाले संख्याओं का गुणा कर दो इससे, फिर एक का गुणा दो से कर दो क्रॉस में गुणा, और बीच वाली संख्याओं का ऊपर नीचे गुणा करना है। तो करता हूं मैं, सबसे पहले जीरो का गुणा तीन से करूंगा तो क्या आएगा जीरो, यानी जीरो का गुणा किसी भी संख्या से करते हैं तो जीरो आता है। फिर प्लस चार और छह का गुणा करना है, इनका ऊपर नीचे गुणा कर दो, तो चार का गुणा छह से करेंगे तो क्या आ जाएगा ट्वेंटी फोर, चौबीस। फिर प्लस तीन का गुणा इस जीरो से होगा, क्रॉस में गुणा, सॉरी जीरो का गुणा तीन से तो कर दिया था और चार और छह का कर दिया, अब एक का गुणा दो से करना है, ऐसे क्रॉस में गुणा, ठीक है। तो एक का गुणा दो से करेंगे तो क्या आएगा दो। तृतीय खंड सॉल्व हो गया। अब सेकंड खंड की बारी। तो सेकंड खंड में ऐसे कैसे क्रॉस में गुणा, जीरो का गुणा चार से तो जीरो आ गया, एक का गुणा छह से तो छह आ गया। अब यहाँ पे एक और जीरो ऊपर नीचे गुणा करना लास्ट प्रथम खंड के अंदर, तो जीरो का गुणा किसी से करते हैं तो जीरो ही आता है, तो यहाँ आ जाएगा जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे सभी खंडों को हमने सॉल्व कर दिया। अब यदि आपको ये समझ में नहीं आया तो मैं थोड़ा लाइन के द्वारा आपको समझा देता हूँ। देखो सबसे पहले तो क्या करना है, ऐसे गुणा करना ऊपर नीचे, फिर क्रॉस में, फिर क्रॉस में साथ में ऊपर नीचे, फिर वापस क्रॉस में और फिर ऊपर नीचे। तो ये कंटिन्यू देखो, फर्स्ट खंड के अंदर अपन ने ऊपर नीचे गुणा किया था, फिर सेकंड खंड में क्रॉस में गुणा किया था, फिर थर्ड में ऐसे क्रॉस में और ऊपर नीचे, तो क्रॉस में और ऊपर नीचे, फिर फोर्थ में क्रॉस में क्रॉस में गुणा, फिर फिफ्थ में ऊपर नीचे। तो ये अगर लाइन भी याद रखते होंगे तो भी आपके काम हो जाएगा। नेक्स्ट लाइन खींचते हैं। अब यहाँ पे छह ऐसे कैसे, अठारह और छह जोड़ा तो कितने हो गए ट्वेंटी सिक्स। फिर लाइन जीरो चौबीस और दो इन सबको जोड़ेंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स। फिर लाइन जीरो और छह मिलके कितने हो गए छह, और लास्ट में जीरो है, एक बार लिख लेते हैं, चलिए जीरो। अब आपका काम यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है कि प्रत्येक खंड के अंदर आपको एक डिजिट रखना है और पीछे पीछे जोड़ते जाना है। लास्ट में यानी कि जो ये प्रथम खंड है इस खंड में जितने भी अंक होगा वो चलता है। आपको दूसरे खंड जितने भी, जैसे सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है और फिफ्थ है, इनके अंदर एक डिजिट रखना है। तो यहाँ पे छह तो ऐसे कैसे एक डिजिट है इसलिए रह जाएगा। यहाँ पे मुझे एक डिजिट को रखना है, तो एक डिजिट जो इकाई अंक है यानी छह तो ऐसे ही रह जाएगा और लाइन खींच लो। यहाँ से इस दो को उठा के यहाँ लाना है, यानी दो को जोड़ दो छब्बीस के अंदर, तो कितने हो गए, छब्बीस और दो मिलकर कितने हो गए, अट्ठाईस। ठीक है, अट्ठाईस हो गए। फिर लाइन खींचो और यहाँ पे एक डिजिट है छह और यहाँ आ जाएगा जीरो। एक एक डिजिट को मैं पक्षांतर करके आपको समझा रहा हूँ, वैसे एक साथ भी कर सकते हैं सभी एक ही स्टेप में, परंतु एक साथ समझ में नहीं आएगा आपको, इसलिए मैं थोड़ा लंबा कर रहा हूँ इसको। अब छह एक डिजिट है, ओके, यहाँ पर भी एक डिजिट है, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे वापस एक डिजिट रखना है, तो 28 में से जो इकाई अंक है आठ, वो तो रह जाएगा यहाँ। ये जो दो है उसको उठा के पीछे जोड़ना है, यानी दो है वो छह के अंदर जुड़ जाएगा, तो कितने हो गए आठ, और पीछे है वो जीरो ही है। प्रत्येक के अंदर एक एक डिजिट रह गया है। देखिए इसके अंदर तो जीरो ही है, वैसे कोई मतलब नहीं है, परंतु सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ के अंदर एक एक डिजिट रहना चाहिए और वो आ गया है। अब इसको पास पास में लाएंगे तो हमारे उत्तर आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं देखो पास पास में लाता हूँ सभी, जीरो, एट, एट, सिक्स और सिक्स, सभी खंड से मैंने संख्याओं को पास पास में लिख दिया और यही इसका क्या है, आंसर है। आप चाहो तो इस जीरो को हटा के भी लिख सकते हैं, एट, एट, सिक्स और सिक्स, ये इसका आंसर। यानी कि इस बासठ का गुणा एक सौ तैंतालीस से करेंगे तो उत्तर कितना आएगा, आठ हजार आठ सौ छियासठ। तो ऊर्ध्व तिर्यक से अगर गुणा है तो ये कर सकते हैं आप। नेक्स्ट तेरहवां प्रश्न, तेरहवां क्या है कि एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यकों का योग और गुणनफल दे रखा है रूट टू और वन बाय थ्री। इस सवाल को करने के दो मेथड है और दोनों में से जो सरल है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसके अंदर देखो करना क्या है कि द्विघात बहुपद आपको पूछा है, तो द्विघात बहुपद को मान लो, जो व्यापक द्विघात बहुपद है सबको याद ही होगा, तो व्यापक जो द्विघात बहुपद है उसको मैं मान लेता हूं कि माना द्विघात बहुपद A x square plus B x plus C है, ठीक है। यही होता है बहुपद A x square plus B x plus C, यही द्विघात बहुपद का व्यापक रूप है और इसको मैंने मान लिया कि ये है। अब यहाँ पे मुझे शून्यकों का योग दे रखा है और शून्यकों का गुणनफल दे रखा है, तो शून्यकों का योग, शून्य हम अल्फा और बीटा मानते हैं, तो यहाँ मान लो ये भी कि माना द्विघात बहुपद ये है तथा, तथा शून्यक शून्यक अल्फा और बीटा है। तो शून्यकों का योग यानी अल्फा प्लस बीटा, शून्यकों का योग है वो अल्फा प्लस बीटा करता है, क्या करता है? माइनस बी बटा ए। तो माइनस बी बटा ए आपको दिया हुआ है इसके अंदर, देखो शून्यकों का योग है वो आपको दे रखा कितना? रूट टू, पहली पहली संख्या रूट टू, रूट टू दे रखा है। इसी प्रकार एक बात और दे रखी है आपको, शून्यकों का गुणनफल, तो यहाँ लिख लो शून्यकों का गुणनफल अल्फा बीटा, यह क्या होता है? सी बटा ए, ये आपको अच्छे ढंग से मैंने बताया हुआ है थ्योरी में। तो सी बटा ए और माइनस बी बटा ए, ये आपको याद रखना है, शून्यकों का योग और शून्यकों का गुणनफल। तो शून्यकों का गुणनफल सी बटा ए होता है और ये आपको दिया हुआ कितना? एक बटा तीन, तो एक बटा तीन। अब आपको कुछ नहीं करना, यहाँ से ऊपर वाली लाइन और नीचे वाली लाइन यानी शून्यकों का योग और शून्यकों का गुणनफल से हमने जो ए बी सी लिखा है वहां से ए बी और सी का पता लगाना और इसके अंदर रखना, तो द्विघात बहुपद है वो आ जाएगा। तो देखो यहां से अगर तुलना करें तो अंश का गुणा अंश की तुलना अंश से करेंगे, यानी बी है वो माइनस रूट टू आ जाएगा क्योंकि यहाँ माइनस है। फिर ए है वो कितना, यहाँ कुछ नहीं है तो क्या होगा एक, परंतु यहाँ पे ए है वो कितना बोल रहा है तीन, और यहाँ सी बराबर कितना है एक, यानी तुलना करना है, अंश की तुलना अंश से, हर की तुलना हर से। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ ए बराबर तीन है तो ऊपर नीचे तीन से गुणा कर दो। तो मैं क्या कर रहा हूं, अंश का गुणा तीन से और हर का गुणा, हर से भी तीन का गुणा, ऊपर नीचे तीन का गुणा किया। क्यों किया? क्योंकि यहाँ पे ए बराबर कितना दे रखा है तीन। तो अब गुणा करेंगे तो क्या आएगा, देखिए तीन रूट टू बाय थ्री, तीन का गुणा दो रूट दो से हो गया तो तीन रूट दो और नीचे आ गया तीन, क्योंकि यहाँ कुछ नहीं है तो देखो एक लगा के बता सकता हूँ आपको, तो तीन का गुणा एक से होगा तो तीन ही होगा। अब आप इजीली यहाँ तुलना करके ए बी और सी का मान लिख सकते हैं। यहाँ ए बराबर कितना है बताइए मुझे। अब देखो ए बराबर यहाँ पर तीन है और यहाँ पर भी ए बराबर कितना है तीन, यानी हर में दोनों समान करना है तो समान कर दिया हमने और ए का मान आ गया तीन। फिर बी का मान, बी का मान देखिए बी है वो यहाँ माइनस है सूत्र में और यहाँ प्लस वाली संख्या, इसलिए माइनस में लिखना है आपको तीन रूट दो, तो आ जाएगा माइनस तीन रूट और दो। और सी का मान कितना है, सी देखिए यहाँ सी बराबर क्या है एक, तुलना की अंश की तुलना अंश से, तो सी बराबर आ गया एक। मेरे पास ए का मान आ गया, बी का मान आ गया और सी का मान आ गया, तो इजीली मैं इस बहुपद के अंदर रखूंगा और व्यापक जो द्विघात बहुपद पूछा है उसका मान आ जाएगा। तो यहाँ मैं यहीं कर लेता हूं, नीचे लिखेंगे अतः, अतः अभिष्ट द्विघात बहुपद, A x square plus B x plus C, ये हमने द्विघात बहुपद माना था। अब ए की जगह मैं लिखूंगा तीन, तो आ जाएगा तीन एक्स स्क्वायर, बी है वो कितना माइनस तीन रूट दो, तो आ जाएगा माइनस तीन रूट दो और एक्स, फिर प्लस सी का मान कितना है एक, तो आ जाएगा एक। तो ये आ जाएगा आपके जो अभिष्ट द्विघात बहुपद आपको पूछा है वो, यानी कुल मिला के आपको तुलना करके ए बी सी का मान लाना है। एक सवाल और करेंगे हम मॉडल पेपर फोर से, तो आपको अच्छे ढंग से ये समझ में आ जाएगा, इसमें कुछ ज्यादा विशेष है नहीं, ए बी सी के मान लाना है बस। तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। यहाँ चौदह प्रश्न दे रखा है कि के के किस मान के लिए समीकरण युग्म तीन एक्स माइनस दो वाई बराबर जीरो और के एस प्लस पांच वाई बराबर जीरो के अनंत हल होंगे। तो यहाँ पे तीनों कंडीशन आपको याद होनी चाहिए। देखो जल्दी जल्दी मैं तीनों कंडीशन एक बार रिपीट कर लेता हूँ कि जो रैखिक समीकरण युग्म होते हैं उनके अंदर तीन कंडीशन आती है, या तो ए वन बट्टा A two not equal to B one बट्टा बी टू आता है, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में रैखिक समीकरण युग्म का क्या होता है, अद्वितीय हल होता है, यानी सिर्फ और सिर्फ केवल एक हल निकलता है, ठीक है। एक आता है ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू और बराबर सी वन बटा सी टू। तो ऐसी स्थिति में अनंत हल होते हैं, जो कि यहाँ पे हमें लगाना है। और एक कंडीशन होती है तीसरी, ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा B two but not equal to C one बटा सी टू। अब ये A one B one C one क्या है ये आपको अभी पता चल जाएगा। तो यहाँ पे अगर तीनों कंडीशन आपको याद है तो इससे संबंधित जो प्रश्न आता है वो इजीली आप अटेंड कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पे के का मान पूछा है कि के के किस मान के लिए समीकरण युग्म का अनंत हल होंगे, तो हम ये कंडीशन लगा देंगे कि रैखिक समीकरण युग्म के अनंत हल होंगे यदि ए वन बटा ए टू बी बराबर बी वन बटा बी टू बराबर सी वन बटा सी टू। तो लिख लेता हूं मैं के के किस मान के लिए समीकरण युग्म, तो समीकरण युग्म लिख लेते हैं पहले। देखिए यहाँ लिखते हैं समीकरण युग्म। समीकरण युग्म क्या है, तीन एक्स माइनस दो वाई। अब देखिए यहाँ अचर पद यानी सी है वो नहीं दे रखा है, A x plus B Y plus C होना चाहिए, सी नहीं है कोई बात नहीं, यहाँ पे बराबर जीरो लिख लेते हैं सीधा। फिर दूसरा समीकरण है के एस प्लस पांच वाई बराबर है जीरो। अब यहां लिखेंगे कि रैखिक समीकरण, रैखिक समीकरण युग्म के अनंत हल होते हैं। यदि ए वन बटा ए टू बराबर हो बी वन बटा बी टू बराबर हो सी वन बटा सी टू, ठीक है। अब यहाँ पे ए वन बटा ए टू, बी वन बटा बी टू और सी वन बटा सी टू निकालना है। तो देखिए ए वन, ए वन है वो क्या है, पहले समीकरण का एक्स का गुणांक। समीकरण युग्म हमेशा इस रूप में होते हैं, वो बता देता हूं आपको। A one x plus B one y plus C one बराबर जीरो। दूसरा होता है समीकरण A two x B two y और सी टू बराबर जीरो। अब यहाँ पे जो सी वन है सी टू, ये जो अचर पद है वो आपको नहीं दिया हुआ है। यहाँ पे सिर्फ x का गुणांक और y का गुणांक वाला पद है आपके पास में दोनों समीकरण में, और जो अचर पद है c वाला वो पद नहीं दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पहले समीकरण के अंदर जो x का गुणांक होता है वो ए वन होता है, पहले समीकरण के अंदर जो y का गुणांक होता है वो बी वन होता है और अचर पद सी वन होता है। इसी प्रकार दूसरा जो समीकरण होता है उसमें x का गुणांक होता है वो ए टू होता है, y का गुणांक बी टू होता है और अचर पद सी टू होता है। तो पहले समीकरण में वन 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 और दूसरे समीकरण में टू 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 याद रखना बस। तो यहाँ पे ये पहला समीकरण ऐसे समझ लो फर्स्ट, और ये है दूसरा समीकरण। इन दोनों समीकरण से आपको क्या करना है, ए वन बटा ए टू, बी वन बटा बी टू, सी वन बटा सी टू लिखना है। तो देखिए ए वन बटा ए टू यानी पहले समीकरण का x का गुणांक, यहाँ से तुलना कर दो आप, तो ये आ गया x का गुणांक कितना है, तीन है, ठीक है। ए टू कितना है, ए टू है वो दूसरे समीकरण का x का गुणांक कितना, k। गुणांक का मतलब तो समझते होंगे आप अच्छे ढंग से, क्योंकि x के आगे जो पद है वो पूरा पूरा उसका गुणांक हो गया। जैसे यहाँ x के आगे तीन है तो तीन आ जाएगा गुणांक। इस प्रकार x के आगे यहाँ क्या है, k, तो आ जाएगा k। फिर बराबर यहाँ b one, तो देखिए y का गुणांक है वो बी वन है, परंतु यहाँ अगर माइनस है तो माइनस सात में लेके जाना है। प्लस वाली संख्या को लिखी जाती है प्लस के रूप में, अगर माइनस है तो माइनस सात में लिखना है। तो जैसे यहाँ पे देखो x के आगे तीन था तो जिसके आगे कोई नहीं होता वो प्लस माना जाता है, राइट। तो यहाँ पे y का गुणांक कितना है, माइनस दो है, इसलिए मैं यहाँ माइनस दो लिखूंगा। माइनस प्लस में गलती हो जाती है जल्दबाजी में, इसलिए आपको सावधानी रखना है। यहाँ y का गुणांक कितना है, पांच, तो लिखो पांच। तो दोनों हमने लिख दिए। अब c1 बटा सी टू लिखने से मतलब नहीं है वैसे, क्योंकि c1 पद है ही नहीं, तो ऐसे लिख सकते हैं जीरो बटा जीरो और उसको गायब भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ मैं लिखता ही नहीं इसको, सिर्फ ये लिख लेते हैं ताकि हमारे k का मान आ जाए। इसने तो पूछा है k का मान, तो k का मान निकाल लेते हैं। देखिए वज्र गुणन कर लेते हैं, वज्र गुणन करेंगे तो k का गुणा माइनस दो से होगा और पांच का गुणा किससे होगा, तीन से। तो पांच तिया पंद्रह बराबर माइनस दो का गुणा किससे हो जाएगा, k से, तो माइनस दो के। अब k का मान लाना है तो यहाँ करके इसको माइनस दो के तो आगे लिखता हूं, पंद्रह को पीछे लिखता हूं, आगे पीछे किया है इसको मैं इधर लिखा, इसको इधर लिखा। अब k का मान क्या आ जाएगा, पंद्रह बट्टा माइनस दो। तो इस ढंग से के की वैल्यू आ गई हमारे पास पंद्रह बटा माइनस दो। तो आप इजीली ऐसे समीकरण आते हैं और उनका जो भी कंडीशन आ गई है वो कंडीशन लगा के आप मान प्राप्त कर सकते हैं।